हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 14 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है Villages of Delhi. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। दिए गए क्वेश्चंस के आंसर करिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, name any two villages of Delhi. Delhi के बच्चों कोई भी दो गांव के नाम लिखने हैं, जैसे कि यहाँ पर है कोंडली एंड गढ़ी मेंडू। नेक्स्ट है, ask your parents and write the name of your village. बच्चों, आप अपने पेरेंट्स से अपने गांव का नाम पूछेंगे और यहाँ पर सभी अपने अपने गांव का नाम लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पर गांव का नाम है Kondli. Next is, what is the importance of the pond in the village. गाँव में पॉन्ड की क्या इंपॉर्टेंस होती है? पॉन्ड कहते हैं तालाब को। Ponds not only provide water to the people, तालाब न केवल लोगों के लिए पानी उपलब्ध कराते हैं, इट मीन्स पानी देते हैं, but also bring water inside the earth, बल्कि जो पानी है उसे अर्थ में भी भेजते हैं, इट मीन्स अर्थ के अंदर भेजते हैं। Rain water flows in the ponds and collects, बारिश का पानी बहकर तालाब में इकट्ठा हो जाता है, एंड then और तब this water slowly seeps down and absorbed by the earth, और तब यह रिसकर पृथ्वी के द्वारा सोख लिया जाता है। Then people take out this water from wells and step wells, और तब लोग इस पानी को कुओं से और बावड़ियों से निकालते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर डी है, where does water come from in your house. आपके घर में पानी कहाँ से आता है? आंसर है, water comes to our house through the pipes of Delhi Jal Board. Delhi Jal board के पाइपों के द्वारा हमारे घर में पानी आता है। तो बच्चों, आपके घर में किस तरीके से आता है आप उसके बारे में लिखेंगे। Question is, if you get a chance to go to a village, यदि आपको गांव जाने का कभी मौका मिले, what would you like to do there, तो वहाँ पर आप क्या करना चाहेंगे? एक्सप्लेन ब्रीफली। आंसर है, I would like to play in the fields over there, मैं वहाँ पर इट मीन्स खेतों में जाकर खेलना पसंद करूँगा। I want to eat food cooked on the chulha, और चूल्हे पर पकाए गए खाने को खाना पसंद करूँगा। Now question number three, fill in the blanks by choosing the correct word. बच्चों, यहाँ पर सही वर्ड को चूज करके ब्लैंक्स को फिल करना है। Words are ponds and baoris, hari, dhatni, grass cutter. First is, water in the village comes from, गांव में पानी कहाँ से आता है? पॉन्ड्स एंड बावरीज से। इन द विलेज, गांव में, when the lower part of the pot is broken, जब जो बर्तन है, घड़ा है, उसका नीचे का पार्ट टूट जाता।
It is turn upside down and lined with wet clay. तब इसे उल्टा करके इस पर गीली मिट्टी लगा दी जाती है। The dry dung is filled in it, और तब सूखा हुआ डंग, डंग कहते हैं गोबर को, इसमें भर लिया जाता है एंड बर्न्ड, और जलाया जाता है। This unique stove is called, और इस यूनिक स्टोव को क्या कहा जाता है? हरी। Friend is called in the language of the village of Delhi. Delhi के गांव की भाषा में फ्रेंड को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? ढठनी। तो यहाँ पर लिखेंगे animals feed is cut with the help of, animals को चारा किसकी हेल्प से काट कर खिलाया जाता है? ग्रास कटर की सहायता से। Now question number 4, looking at the picture given below. नीचे दी गई पिक्चर्स को देखिए। Choose the correct word and सही वर्ड को चूज करिए एंड राइट और लिखिए। वेल, वेल कहते हैं कुएं को, चूल्हा, पॉन्ड, बुलक कार्ट। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में क्या है? ये है बुलक कार्ट, बैलगाड़ी। ये क्या है बच्चों? जिस पर रोटी सेकी जा रही है, चूल्हा। इसे क्या कहते हैं बच्चों? ये है पॉन्ड, तालाब। और नेक्स्ट पिक्चर में है वेल, इट मीन्स कुआं। लाइफ स्किल, टाइम मैनेजमेंट, समय प्रबंधन। चिल्ड्रन, बच्चों, if you want to do your work better, यदि आप अपने कार्य को अच्छे ढंग से करना चाहते हैं, then you need to learn time management, तब आपको समय प्रबंधन के बारे में सीखने की ज़रूरत है। इन दिस वे, और इस प्रकार you will be able to do all your work on time, और इस तरीके से आप अपना सारा कार्य समय पर कर पाओगे। एक्टिविटी है make a chart for your day to day activities. आप अपने रोज़मर्रा की, इट मीन्स रोज़ की एक्टिविटीज़ का एक चार्ट बनाएंगे। Mention your entire routine in it, और इसमें जो आपका पूरा रूटीन है उसे फिल करेंगे। When the work is done on time, और जब कार्य समय पर हो जाए, राइट इट, और इसमें सही का निशान लगाएंगे। In this way your ability and enthusiasm will increase strongly, तब आपकी योग्यता और जो उत्साह है वो स्ट्रांगली बढ़ेगा। You will learn time management, और आप टाइम मैनेजमेंट सीखेंगे। And make a lot of progress in life, और अपने जीवन में बहुत अधिक उन्नति करेंगे। तो बच्चे यहाँ पर डेट लिखेंगे, यहाँ पर टाइम लिखेंगे, यहाँ पर क्या क्या एक्टिविटी करेंगे उनके नाम लिखेंगे और यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। संस्कार शाला, नेवर टेक इनकम्प्लीट नॉलेज, कभी भी अधूरा ज्ञान न लें। Because incomplete knowledge is like a pot, क्योंकि अधूरा ज्ञान एक घड़े की तरह होता है। हाफ फिल्ड विद वाटर, जो कि पानी से आधा भरा होता है। Doesn't work but spills a lot, किसी भी काम का नहीं होता लेकिन वो क्या करता है, स्पिल्स बहुत होता है, इट मीन्स छलकता बहुत है। Spots dots house, make a lot of dots on a sheet, एक सीट पर बहुत सारे बिंदु बनाएं। And make house by joining two dots at a time forming a line, एक लाइन को फॉर्म करते हुए दो डॉट्स को जोड़ते हुए एक घर बनाएं। Whoever builds the house first will be the winner, जो पहले अपना घर बनाएगा वही विजेता होगा। फूड है बॉटल गार्ड एंड रिग गॉर्ड। आज खाने में लेंगे बच्चों लौकी और तोरई। एक्टिविटी Make a list of activities in which you can support your mom और डैड। बच्चों, आप उन एक्टिविटीज़ की लिस्ट बनाएंगे जिनमें आप अपने माता पिता को सहयोग कर सकते हैं। Now daily routine. Include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और अपना कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.